सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। बात करने वाले हैं राजस्व उपनिरीक्षक पटवारी लेखपाल परीक्षा 2022 के बारे में, जो कि जिसका एग्जाम्स कल 12 फरवरी जो है 12 फरवरी को जो है पूरे स्टेट में हुआ। और जो है क्योंकि इससे जुड़ी हुई कुछ जो है पेपर लीक की खबरें जो है आपको देखने को मिल रही थी, जैसे हमने उत्तरकाशी में सुना, गोपेश्वर में सुना, ठीक है। तो उसको लेकर क्लैरिफिकेशंस क्या है उत्तराखंड पुलिस की तरफ से, और जो है यहाँ पे जो है क्या यहाँ पे जो भी अपडेट है यहाँ पे इस वीडियो में हम देखेंगे। सबसे पहले तो देखिए, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया गया है कि राजस्व उप निरीक्षक पटवारी लेखपाल परीक्षा 2022 की लिखित परीक्षा 12 फरवरी 2023 को पूर्वाह 11 बजे से 1 बजे तक राज्य के 13 जनपदों में कुल चार सौ अट्ठानवे परीक्षा केंद्रों में सकुशल आयोजित की गई। उक्त परीक्षा में कुल आवेदित अभ्यर्थियों एक लाख अट्ठावन हजार दो सौ दस के सापेक्ष एक लाख तीन हजार सात सौ तीस अभ्यर्थी उपस्थित हुए। उक्त उपस्थिति 65.60% रही, यानी कि जो है 65.60% ने एग्जाम दिया। कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा प्रश्न पत्र की पेपर सील की गोपनीयता के संबंध में व्यक्त संदेह या भ्रांतियों के संबंध में अवगत कराना है कि प्रश्न पत्र प्रेस द्वारा बॉक्सों बॉक्सों सील्ड किया जाता है। उक्त बॉक्सों के अंतर्गत लिफाफों में प्रश्न पत्र सील्ड होते हैं। गोपनीय सामग्री के प्रेस से आयोग में उपलब्ध होने व आयोग से जनपदों को उपलब्ध कराए जाने तथा परीक्षा तिथि को कोषागार से सेक्टर मजिस्ट्रेट के माध्यम से परीक्षा केंद्रों को उपलब्ध कराते समय अर्थात प्रत्येक स्तर पर वीडियोग्राफी की जाती है। उक्त गोपनीय सामग्री वाले बॉक्स प्रधानाचार्य या केंद्र प्रभारी के कक्ष में कक्ष निरीक्षक की उपस्थिति में खोले जाते हैं, जिसकी वीडियोग्राफी की जाती है। और प्रत्येक प्रश्न पत्र पर पेपर सील लगी होती है, जिसकी कभी-कभी यातायात के दौरान टूटने की संभावना हो सकती है। उक्त प्रश्न पुस्तिका की पेपर सील को कक्ष निरीक्षक के निर्देश पर अभ्यर्थियों द्वारा खोला जाता है, ताकि सभी अभ्यर्थियों को समान अवसर व समय मिल सके। अथवा प्रश्न पत्र की गोपनीयता सुरक्षित है तथा कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा व्यक्त संदेह निर्मूल है। कतिपय लोगों द्वारा इस विषय में भ्रामक भ्रामक खबरें फैलाई जा रही है, जिनके विरुद्ध नए नकल विरोधी अध्यादेश के सुसंगत प्रावधानों के तहत कार्रवाई की जाएगी। दूसरा यहाँ पे देखिए, आवश्यक सूचना ये भी आई कि आज दिनांक 12 फरवरी 2023 को आयोजित पटवारी लेखपाल परीक्षा के दौरान बड़कोट निवासी अरुण कुमार अन्य साथियों व कुछ न्यूज पोर्टल द्वारा राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज लदाड़ी उत्तरकाशी में प्रश्न पत्र संबंधी भ्रामक वीडियो सोशल मीडिया पर प्रसारित किया गया है। उक्त प्रकरण के संबंध में आप सभी को स्पष्ट करना है कि परीक्षा के दौरान इस मामले की जानकारी मिलते संबंध मिलते संबंधित कक्ष निरीक्षक एवं अन्य अधिकारी आयोग प्रतिनिधियों द्वारा उक्त छात्र के संदेह को दूर किया गया, जिस पर सात छात्र ने जो है संतुष्टि प्रकट की थी। तत्पश्चात स्थिति स्पष्ट करने के लिए एवं वीडियोग्राफी आदि चेक करने को लेकर उप जिलाधिकारी भटवाड़ी द्वारा भी छात्र से संपर्क किया गया, परंतु बार बार संपर्क करने के बाद भी उक्त छात्र जो है उपस्थित नहीं हुआ, जिससे स्पष्ट है कि उक्त छात्र उसके साथियों एवं संबंधित न्यूज पोर्टल ने यह कृत्य दुर्भावना से ग्रासित होकर किया है। उक्त मामले में परीक्षा केंद्र व्यवस्थापक या प्रभारी प्रधानाचार्य राजकीय पॉलिटेक्निक लदाड़ी उत्तरकाशी की तहरीर पर परीक्षार्थी अरुण, उसके साथियों व कुछ कुछ न्यूज पोर्टल के खिलाफ कोतवाली उत्तरकाशी पर उत्तराखंड प्रतियोगी परीक्षा भर्ती में अनुचित साधनों का निवारण व रोकथाम के उपाय अध्यादेश 2023 के अंतर्गत एफआईआर संख्या ग्यारह दो हज़ार तेईस पंजीकृत किया गया है। तो ये जो है पहली एफआईआर यहाँ पे ये जो है दर्ज हुई है इस कानून को लेकर, जो ये कानून बना है अपना, जो कि जो भर्ती प्रक्रिया में जो अनुचित साधनों के निवारण। तो कुल मिला के देखिए कि सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात तो भाई ये है कि मैं भी जो है एग्जाम सेंटर में गया था, कोई जो है चेकिंग यहाँ पे नहीं हो रही थी भाई। चेकिंग ना तो इन्होंने जो है अच्छे से चेक किया था कैंडिडेट को, भाई पूरा चेक करना चाहिए था, शूज चेक करने चाहिए थे, बेल्ट उतार के भाई बेल्ट जो है एग्जाम में कोई भी एग्जाम सोचो आपका उसमें बेल्ट ले जाना अलाउड नहीं है। जो है आपके पास में अगर कोई भी सामान है, आप उसको चाहे कॉइन्स हैं, सिक्के हैं, चाबी है, जो भी है वो सामान आपको बाहर पे ही जो है रखवा देना चाहिए। तो कोई भी जो है वो अंदर नहीं जाना चाहिए। उसके अलावा देखिए कि ना इन्होंने जो है एग्ज़ाम्स के दौरान क्या होता है, एग्ज़ाम्स के दौरान वीडियोग्राफी भी नहीं हुई है। जब आप एग्ज़ाम दे रहे हो उस टाइम वीडियोग्राफी होनी चाहिए। फिंगर फिंगरप्रिंट लगे हैं, फिंगरप्रिंट लगे हैं, लेकिन फिंगरप्रिंट लगाते टाइम वीडियोग्राफी होनी ज़रूरी है एग्ज़ाम्स में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कह सकते कि भाई एग्ज़ाम्स में अगर पेपर लीक हुआ भी होगा, अगर भविष्य में अगर ऐसी न्यूज़ आती भी है लीक को लेकर, तो इसके पीछे जो है पूरी तरीके से जो है शासन प्रशासन पूरी तरीके से या आयोग जिम्मेदार रहेगा, क्योंकि जो है जो सख्ती होनी चाहिए परीक्षा में वो सख्ती अभी भी नहीं है। क्योंकि देखिए इतना बार लीक पेपर लीक होने के बाद भी जो है इतनी सख्ती पेपर में नहीं दिखाई गई। जिस तरीके से आप जैसे आप कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है एग्ज़ाम देते हैं, चाहे वो नेशनल लेवल का एग्ज़ाम, चाहे आप वो नीट की परीक्षा दो या जेई में जेई की परीक्षा दो, या जो आप जो है और कोई एग्ज़ाम्स हो, उसमें काफ़ी जो है सख्ती से जो है आपकी चेकिंग होती है, वीडियोग्राफी होती है। आपके पास अगर एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा या एक छोटा सा अगर आपके पास में एक रुपये का अगर कॉइन्स भी है तो उसको भी जो है अंदर जाना अलाउड नहीं होता है। आप बिना शूज़ के अंदर जाते हैं, शूज़ आपके उतारे जाते हैं, सॉक्स आपके चेकिंग होते हैं, ठीक है, बेल्ट आपकी उतारी जाती है, गले में लॉकेट आपका नहीं होना चाहिए, हाथों में जो है धागा वगैरह आपके नहीं होने चाहिए, रिंग्स आपकी नहीं होनी चाहिए।
इस तरीके से जो है चेकिंग होनी चाहिए थी, लेकिन ये चेकिंग इस तरीके से नहीं हुई है। हालांकि पुलिस व्यवस्था जो है पूरी तरीके से जो है यहाँ पे की गई थी, ठीक है, सारी व्यवस्था ठीक थी, लेकिन जो चेकिंग थी अभी भी जो सख्ती थी कि जो एक प्रॉपर तरीके से जो चेक करना होता वो अभी भी चेक नहीं किया गया। कुछ सेंटरों में चेक किया गया होगा, लेकिन अधिकतर सेंटरों में जैसे मैंने देखा, ठीक है, ऐसा नहीं है कि सारे सेंटर एक जैसे हो कि सब जगह जो है चेक नहीं किया। कहीं कहीं पे जो है स्टाफ अच्छा होता है भाई, वो पूरे तरीके से जो चेकिंग करते हैं, अच्छे से जो है चेक करते हैं कि भाई कोई भी जो है अनुचित साधन जो है स्टूडेंट्स अंदर ना ले जाए, ठीक है। तो ये पूरी जो है व्यवस्था जो है आ, जो है कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत जो है लापरवाही ढीला ढाली अभी भी जो है एग्जाम्स में देखने को मिल रही है। तो अब फिलहाल जो है आप तैयारी कीजिए, प्रिपरेशंस कीजिए, आने वाले टाइम में जो भी आयोग की तरफ से जो भी एग्जाम्स होता है। बाकी जो पेपर ओवरऑल ठीक ठीक था, ओवर मतलब पेपर एक ठीक लेवल का पेपर था, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं जो उत्तराखंड जीके के जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी जो है आसान आसान पूछे गए थे। बाकी जो जनरल करंट अफेयर्स है, हिंदी के क्वेश्चन थोड़ा मीडियम मीडियम लेवल के थे, लेकिन करंट अफेयर्स भी जो है आपको ठीक ठाक जो है पूरा करंट यहाँ पे पूछ दिया था, तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पे आए हुए थे। और कट ऑफ की तो आपने देख लिया होगा, यूट्यूब पर ऑलरेडी वीडियो अपलोड हो रही, तो कट ऑफ जो है 75 प्लस ही जनरल की जा रही है, ठीक है, जनरल कैटेगरी की कट ऑफ 75 प्लस जा रही है। तो देखते हैं आने वाले टाइम में क्या होता है।